गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप देख रहे हैं WakeUpZindagi और आपके साथ मैं हूं किरण। हम अखबारों के फ्रंट पेज पर नजर डालें और कुछ बड़ी खबरों पर नजर डालें, उससे पहले एक नजर डाल लेते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। बड़े नोटों पर बैन के बाद आज खुले देश भर के तमाम एटीएम। पुराने नोट बदलने के लिए शनिवार और रविवार को भी खुले रहेंगे बैंक। अब नई डिजाइन और सुरक्षा विशेषताओं वाले 100 और 50 के नए नोट भी लाने की योजना। 100-50 के मौजूदा नोट भी प्रचलन में बने रहेंगे। पुराने नोट बंद करने पर सपा अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव ने मोदी सरकार पर बोला हमला। फैसले को वापस लेने की मांग, चुनाव के लिए गठबंधन करने से भी किया इनकार। मायावती भी बरसी, कहा अपने फायदे के लिए मोदी सरकार ने 500 और 1000 के पुराने नोटों पर लगाई पाबंदी। बीजेपी का मिशन यूपी जारी। आज वाराणसी में बीजेपी की परिवर्तन रथ यात्रा। प्रदेश अध्यक्ष केशव प्रसाद मौर्य और केंद्रीय मंत्री महेंद्र नाथ पांडे करेंगे जनसभा को संबोधित। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जापान के सम्राट आकिहितो से की मुलाकात। आज जापानी पीएम शिंजो आबे से करेंगे बात। दोनों देशों के बीच हो सकता है परमाणु समझौता। 12 एम्फीबियस एयरक्राफ्ट खरीद पर लग सकती है मुहर। मोदी के दौरे पर चीन की नजर। पाकिस्तान के साथ बिगड़े रिश्ते के बीच रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर का बयान, कहा निजी तौर पर वो मानते हैं कि भारत को परमाणु हथियारों के पहले इस्तेमाल न करने की नीति से खुद को बांधना नहीं चाहिए। बयान को लेकर उभरे विवाद। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब को बड़ा झटका। अदालत ने सतलुज यमुना लिंक निर्माण जारी रखने की दी सलाह। सतलुज यमुना लिंक निर्माण के विरोध में कैप्टन अमरिंदर सिंह ने दिया लोकसभा से इस्तीफा। सुखबीर सिंह बादल ने कहा कोर्ट की सलाह के बावजूद नहीं देंगे हरियाणा को एक बूंद पानी। तो ये थी अब तक की सुर्खियां जो आपको अभी हमने आपको बताई है, लेकिन अब हम सीधे अखबार का रुख कर लेते हैं। अखबार में ऐसी कौन-कौन सी खबरें हैं जिसको फ्रंट पेज पर जगह दी गई है। तो सबसे पहले बात जनसत्ता की करूं। हरियाणा के हिस्से का एक-एक बूंद पानी पहुंचेगा, ये संकल्प मनोहर सिंह खट्टर ने लिया है। मनोहर लाल खट्टर ने ये लिया है, हरियाणा के सीएम है, आपको बता दें। और सीधे तौर पर पंजाब हरियाणा के बीच अरसे से ये विवाद चल रहा था, जिसको लेकर के कोर्ट की तरफ से एक हक जो है वो हरियाणा को दिया गया है, लेकिन उसके बावजूद विवाद जो है खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। सुखबीर सिंह बादल ने सीधे तौर पर इनकार कर दिया है कि कोर्ट के आदेश के बावजूद हम पैसा पानी जो है वो नहीं देंगे।
दूसरी बड़ी खबर के तौर पर पंजाब सरकार का कानून असंवैधानिक है, ये बात अमरिंदर सिंह ने कहते हुए लोकसभा से इस्तीफा दे दिया है। कांग्रेसी विधायक आज देंगे इस्तीफा, ये एक बड़ी खबर के तौर पर लिया गया है। और इसके साथ अगर मैं दैनिक जागरण का भास्कर का यहाँ पर रुख कर लूं तो दस हजार से ज्यादा के रेल टिकट का नगद रिफंड बंद और कई जगह आयकर छापे आज खुलेंगे एटीएम, ये एक अच्छी खबर के तौर पर लिया गया है। अमर उजाला में भी कई ऐसी खबरें हैं जिसको फ्रंट पेज पर जगह दी है। खासतौर से सपा का किसी से गठबंधन नहीं है, अकेले चुनाव लड़ेंगे मुलायम, ये बात उन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कह दी थी। वैसे वो कोई यहाँ पर इस तरह से राजनीतिक बयान नहीं देना चाहते थे, सिर्फ पचास, पांच हजार और एक हजार पांच सौ और एक हजार के नोट पर ही वो रहना चाहते थे। लेकिन पत्रकारों ने जब सवाल किया तो उन्होंने सीधे तौर पर कह दिया कि हम अकेले चुनाव लड़ेंगे, अगर किसी को मर्जर करना है तो वो मर्जर कर सकता है। इसको लेकर के दैनिक जागरण में भी एक बड़ी खबर के तौर पर लिया गया है कि कोई गठबंधन नहीं होगा। मुलायम सिंह यादव ने इसे अपने फ्रंट पेज पर दैनिक जागरण ने जगह दी है। मुलायम सिंह यादव ने ये बात बोली कि सपा के साथ को आ, किसी का कोई गठबंधन नहीं होगा और मर्जर अगर होना है तो मर्जर हो सकता है, किसी को आकर के हमारे साथ मिलकर के चुनाव लड़ना है तो हम लोग लड़ सकते हैं यहाँ पर। तो ये थी वो खबरें जिसको फ्रंट पेज पर अखबारों ने जगह दी है। लेकिन और कुछ खबरों पर अगर हम नजर डालें तो सबसे पहले बात नोटों की ही आती है, क्योंकि जिस तरह से अचानक का ये फैसला है उसे अफरा तफरी का माहौल अभी भी बना हुआ है। और बीते दिन गुरुवार को जहां लोग बैंक खुलने पर बैंकों के आगे कतार में नजर आए, तो आज यही हाल देश के अधिकतर एटीएम पर है। आज देश के तमाम एटीएम फिर खुल गए हैं, वहां से नए नोट मिलने का सिलसिला शुरू हो चुका है। हालांकि आज एटीएम के आगे सुबह से ही लोगों की भीड़ जुटने लगी है। बीते दिन कई जगहों पर पुराने नोटों को बदलने को लेकर के अफरा तफरी का माहौल भी दिखा। नए नोट कई जगह कम पड़ गए और घंटों के इंतजार के बाद ऐसे लोगों की तादाद लाखों में रही जिनका नंबर घंटों लाइन में खड़े होने के बावजूद नहीं आया। तो लोगों को एटीएम खुलने का बेसब्री से इंतजार है। सुनते हैं एटीएम के बाहर खड़े लोग क्या कुछ कह रहे हैं।
कह रहे हैं दस बजे के बाद पैसे मिलेंगे एटीएम में जी।
एटीएम में तो दिक्कत हो रही है काफी।
बहुत दिक्कत है, पैसे नहीं है पास में।
अभी क्या कहें, गरीब आदमी के लिए मुश्किल है। बड़ा लोग तो अपना घर में होगा तो खा लेगा, जो गरीब आदमी कल देखा अखबार में हर फोटो के लिए राशन नहीं मिल रहा, किसी को कुछ नहीं, कोई जाने के लिए बैठा है, किसी की लड़की की शादी है, किसी को कोई प्रॉब्लम है, दूसरा दवाई लेने जाना है, कोई पैसा तो ले नहीं रहा।
अभी सुबह के साढ़े सात बजे हुए हैं और इन्होंने बताया कि ग्यारह बजे तक एटीएम में पैसा लगेगा। इसकी वजह से हमें बहुत दिक्कत हो रही है, जैसे किराया देने में बसों के लिए, मेट्रो के किराए के लिए और घर पे भी दिक्कत हो रही है।
सर बात तो ऐसी है, घर में बिल्कुल भी एक चीज नहीं है। पाँच हजार रुपये पड़े हैं, पाँच हजार किसके तो हमारे लिए रद्दी के बराबर है। तो हम कल बैंक में भी आए थे, बैंक वालों को कल बहुत भीड़ थी, हमें तो कम से कम ढाई तीन घंटे लाइन में लगना पड़ा, उसके लिए कुछ हमें रिपोर्ट नहीं मिली।
और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार उमेश चतुर्वेदी जी। सीधे उनसे ही हम बातचीत करके समझ लेते हैं जो ये दिक्कतें लगातार हो रही हैं, समस्या का समाधान क्या कुछ हो सकता है। उमेश चतुर्वेदी जी, गुड मॉर्निंग और एपीएन पर सबसे पहले आपका स्वागत। सर, यहाँ पर आपसे हम समझना चाहेंगे, दिक्कतें अपार है लेकिन उसके बावजूद लोगों का समर्थन जो है इस फैसले को भरपूर मिल रहा है। ये दिक्कतें दूर कैसे होंगी और क्या बैंकों पर बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ा है कि यहाँ पर जो हमारे जो लोग आ रहे हैं पैसों को एक्सचेंज कराने के लिए, जमा कराने के लिए, तो उन्हें हमें अच्छी सहूलियत के साथ उनके पैसों को एक्सचेंज भी करना है, जमा भी करवाना है ताकि उन्हें दिक्कतें ना हो, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर दिक्कतें हो रही हैं।
देखिए, दो चीज़ें हैं इसमें।
जी।
एक तो ये है कि भारतीय मानसिकता ऐसी है कि हम लोग जैसे ही ऐसी कोई स्थिति आती है तो लगता है कि जैसे अब सब कुछ खत्म हो गया है और अपने घर में भर लेना है या अपना काम पूरा कर लेना है तो लोग सड़कों पर उतर आते हैं।
जी।
ठीक है कि कुछ लोगों को दिक्कत हो रही है, दिक्कत आपको भी है, हमें भी है, लेकिन हम और आप जैसे कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि धैर्य बनाए रखते हैं, लेकिन हम सामान्य लोग ऐसा नहीं सोचते। तो इसलिए भीड़ तो बढ़नी ही थी और इसके लिए बैंकों ने इंतजाम भी किए। हालांकि कुछ और इंतजाम किया जा सकता था, जैसे अभी कुछ सुझाव आया है कि बैंकों को अपने रिटायर्ड लोगों को जो अभी हाल ही में रिटायर हुए हैं, अवकाश लिए हैं, उनको भी बुलाएं और बुला करके भीड़ का प्रबंधन करें और भीड़ के लोगों को काम करें। लेकिन कई जगह पर ऐसा हुआ कि उनके पास नकदी ही जो नई नए नोट हैं और चाहे सौ सौ के पचास के जो नोट हैं वो ख़त्म हो चुके थे।
जी।
तो इसके लिए बैंकों की तैयारी जितनी थी वो धाराशायी हो गई। मुझे ऐसा लगता है कि जनता इसीलिए नाराज़ है कि सबके घरों में आर्थिक रूप से जो ज़रूरत है उसके लिए उनके पास कुछ वो नहीं है, सामान्य पैसे नहीं है, सामान्य जिस जो चलन में आने वाले पैसे हैं वो नहीं है।
जी।
तो इसके लिए लोगों को तो दिक्कत उठानी पड़ रही है और इसीलिए गुस्से में लोग हैं। और बैंकों ने इंतजाम भी किया है, लेकिन जिस तरह से लोगों ने एकाएक हड़बड़ी दिखाई है और वो स्वाभाविक भी है, क्योंकि यार
तो यहाँ पर सुझाव के तौर पर उमेश जी क्या होना चाहिए? क्या लोगों को ये बात समझ, समझनी चाहिए कि एटीएम अब खुल चुके हैं, अब आपको दिक्कतें नहीं होंगी, आप सुबह से लाइन में क्यों लग रहे हैं, आप थोड़ी देर के बाद जाइए ताकि वहां पर भी अफरा तफरी का माहौल ना बने।
मैं पहले भी बोल रहा था कि हमारे जो समाज में जो हमारी एक सोच रही है कि अगर हमें ज़रूरत न भी है, ऐसा नहीं है कि सबको ज़रूरत है ही, बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिनके पास खुले पैसे होंगे, लेकिन उनको भी लगता है कि एक आपात स्थिति है, पता नहीं पैसे मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, और वो भी सीधे सीधे सड़क पर या बैंक के सामने आ जाते हैं।
तो जी। जी। जी।
तो ऐसे लोगों को थोड़ा धीरज रखना चाहिए और निश्चित तौर पर जिनके घरों में पैसे नहीं है वो तो आएंगे ही, और इसके लिए तो बैंकों को साढ़े सात बजे से इंतजाम करना चाहिए था, ग्यारह बजे क्यों इंतजाम कर रहे हैं जैसा कि हम सुन रहे हैं आपके।
बिल्कुल। लेकिन व्यवस्था में थोड़ी सी कमी भी नजर आई है ना सर कि कल अगर देखा जाए आठ बजे से बैंक खुलने थे, कई जगह तो आठ बजे बैंक खुल भी गए हैं, लेकिन अगर हम नई दिल्ली की ही बात कर ले और नोएडा की भी बात कर ले तो सीधे तौर पर जैसे हमारे संवाददाता थे वहां से उन्होंने जानकारी दी थी कि 10 बज चुके हैं, अभी तक बैंक नहीं खुले हैं। 10 बजे अगर कर्मचारी पहुंच भी रहे हैं तो लोग वहां जाकर के उसी वक्त से पैसा नहीं, मतलब वहां वक्त लगा है थोड़ा व्यवस्थाओं को ठीक करने में।
यह टिपिकल भारतीय मानसिकता है, इतना जल्दी सुधर तो नहीं पाएगी, आप भी जानती हैं, तो इसके लिए ये है।
जी।
लेकिन एक चीज़ और है कि जो हम मीडिया वाले भी जो हैं, जितनी सारी खबरें बड़े महानगरों की, बड़े शहरों की या टायर टू शहरों तक की दिखा पा रहे हैं, सबसे बड़ी तो दिक्कत उनकी कहीं सामने नहीं आ रही है जो लोग छोटे-छोटे इलाकों में रहते हैं, गाँव में रहते हैं, जहाँ दो दो चार चार पाँच पाँच किलोमीटर के बीच में एक बैंक है, तो उनकी समस्या क्या होगी इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है।
जी।
और यह पैनिक तो होना ही था, क्योंकि सरकार ने अचानक फैसला लिया है, इसके लिए वो सरकारी स्तर पर भले तैयारी की गई हो, लेकिन इसकी गोपनीयता को बनाए रखने के लिए जिस तरह से एक एक चीज़ों को फूंक फूंक करके कदम रखा गया और बाहर की खबरें नहीं जाने दी गई, तो पैनिक तो होना ही था।
जी।
और इस पैनिक को निपटने के लिए मुझे ऐसा लगता है कि जितने तरीके से इंतजाम किए जाने चाहिए थे, जितने ज़्यादा इंतजाम होना चाहिए था, वो नहीं हुआ। और मुझे ऐसा लगता है कि जो 500 के और 1000 के नोटों को अगर हटाया ही जाना था तो उसको धीरे धीरे से एटीएम में डालना ही बंद कर देना चाहिए था, बैंकों से ही शॉर्ट आउट करना शुरू कर देना चाहिए था, तो शायद लोगों के घरों में कुछ ज़्यादा ही 100 और 50 के नोट होते और ये स्थिति इतनी पैनिक नहीं होती।
जी। बिल्कुल, यहाँ पर नहीं, ये तो सर हमने बात कर ली जो मध्यम वर्ग के लोग हैं या गरीब तबके के लोग हैं जिनके पास पैसे नहीं हैं और जो शायद पेशेंस भी नहीं रखते हैं चीजों को लेकर के। लेकिन यहाँ पर अगर हम पार्टियों की बात करें, नेताओं की बात करें, तो कल मायावती भी सामने आई थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की, मुलायम सिंह यादव भी आए और सीधे तौर पर वो इसे एक चुनाव के दौरान लिया गया फैसला बता रहे हैं कि अपनी सेटिंग तो उन्होंने कर ली और उसके बाद इस तरह का फैसला ले लिया है, तो क्या उनमें खलबली मच गई है? क्या इसको मान करके चले कि इससे उन्हें बहुत ज्यादा दिक्कतें हैं आगामी चुनाव में, क्योंकि यूपी में चुनाव है, पंजाब में चुनाव होने वाले हैं, उत्तराखंड में चुनाव होने वाले हैं।
देखिए, इसके तह में थोड़ा जाना पड़ेगा।
जी।
अब भारत में चुनाव बहुत खर्चीले हो गए हैं, ये अब इस छुपी हुई बात नहीं रही है। और ख़ास तौर पर अगर देखेंगे तो 80 के दशक के बाद से, पिछली सदी के 80 के दशक के बाद से चुनाव बहुत खर्चीले हो गए। चुनाव में धन बल का और बाहुबल का प्रभाव बहुत ज़्यादा बढ़ा और इसको लेकर के समय समय पर चिंता भी जताई जाती रही है।
जी।
दिनेश त्रिवेदी आयोग बना था, जो असम के रहने वाले थे, भारत के कानून मंत्री भी रहे संयुक्त मोर्चा की सरकार में, राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार में। तो दिनेश त्रिवेदी आयोग ने भी चुनावों में धन बल को, बाहुबल को कम करने के लिए सुझाव दिया था। चुनाव आयोग भी कई बार लिख चुका है सरकार को, और चुनाव आयोग अपनी तरफ से हलफनामा लेकर के, दे करके कर उम्मीदवारों से बहुत सारा कंट्रोल करने की उसने कोशिश की, लेकिन जिस तरह से जमीनी स्तर पर कंट्रोल दिखना चाहिए था वो हुआ नहीं।
जी। जी।
निश्चित तौर पर इससे जो अभी जो फैसला हुआ है, मोदी सरकार ने जो फैसला लिया है, 500 और 1000 के नोट अचानक से हटा करके उनको रद्दी की टोकरी में बदल करके जो राजनीतिक दल हैं जिनका एकमात्र उद्देश्य अब पैसे के बल पर और बाहुबल पर चुनाव लड़ना रह गया था या पैसे में का जितना इस्तेमाल हो रहा था उसको लेकर के वो भौचक्के हैं, क्योंकि उनकी अभी तक की तैयारी उसी स्टीरियो टाइप ढर्रे से हो रही थी जिसमें पैसे का खेल होता, बाहुबल का खेल होता, तो कहीं ना कहीं यह फ्रस्ट्रेशन वो ये बाहर आ रहा है।
जी। और फ्रस्ट्रेशन के तौर पे मायावती, बिल्कुल सर, और मायावती ने ये भी आर्थिक इसको
और बार बार आप देखेंगे कि मायावती कल बोल रही थी तो आर्थिक मामले को उछाल रही हैं, लेकिन वो बार बार ये बोल रही है कि लोग कर रहे हैं, मैं नहीं कर रही हूँ, लोग कर रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं अपना फेस भी बचाना और अपने फ्रस्ट्रेशन को भी जाहिर करना है।
जी। बिल्कुल गरीबों के पीछे छिप करके या मध्यम वर्ग के लोगों के पीछे छिप करके ये लोग अपनी ही रोटियों को सेकने की कोशिश करते हैं और आर्थिक आपातकाल बता दिया है। सर, आप एक सवाल यहाँ पर ये उठता है कि अंबेडकर जी ने भी कहा था कि 10 साल के बाद कम से कम जो करेंसी है उसमें बदलाव होना चाहिए, इससे भ्रष्टाचार पर लगाम लगती है। तो क्या मायावती उनकी पार्टी जो है अंबेडकर जी को इतना मानती है, उनके ही बताए हुए रास्तों पर चलने की बात यहाँ पर कहती है, वैसे होता तो नहीं है आज के वक्त में, लेकिन यहाँ पर बात जरूर कही जाती है। तो क्या इनके ऊपर एक यहाँ पर छींटे नहीं उठते हैं कि एक तरफ तो आप अंबेडकर जी की बातों को क्या मानने की बात कहती हैं, दूसरी तरफ आप उन्हीं के आदर्शों को यहाँ पर गलत बता रही हैं, उसे आर्थिक आपातकाल बता रही हैं, जहां पर ये जो स्थिति बनी हुई है।
देखिए, भारतीय राजनीति में तो आदर्श और नैतिकता की बात सिर्फ दिखावे के लिए की जाती है, जिसको हम लोग पत्रकारिता की भाषा में कहते हैं ना कि ऑनलाइन, ऑन रिकॉर्ड और ऑफ रिकॉर्ड।
जी। हम्म।
तो ऑफ रिकॉर्ड में कोई नैतिकता की बात होती नहीं है, सिर्फ ऑन रिकॉर्ड होती है, वो जो मीडिया के सामने दिखाने के लिए, जनता के सामने दिखाने के लिए।
जी।
अगर उसके पीछे की बात देखें तो जिसे कहते हैं ना, कहावत है कि थैली के चट्टे बट्टे हैं, ज़्यादातर राजनीतिक दल वैसे ही हैं और राजनीति उनकी स्टीरियोटाइप वही चलती है। जो चुनाव आयोग निर्धारित करता है उस निर्धारित रकम में कोई चुनाव नहीं लड़ा जाता और बहुत ज़्यादा होता है और चुनाव में काले धन का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है।
बिल्कुल नहीं लड़ता, और यहाँ पर काले धन का इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर।
पिछले कुछ चुनाव से आप देखिए कि चुनाव आयोग अपनी तरफ से आयकर की टीमें लगा करके और पुलिस का इस्तेमाल करके बहुत पैसे के बरामदगी तो करता है, लेकिन राजनीतिक दल उसमें से भी बचाव का रास्ता निकाल लेते हैं। तो कहीं ना कहीं अब उन, उन राजनीतिक दलों को जिन्होंने अपने राजनीति का सबसे बड़ा माध्यम पैसे का इस्तेमाल समझ रखा था या बना रखा है, उनके लिए जन भावनाएं और जनता की समस्याएं बहुत बड़ी राजनीति का जरिया नहीं रही हैं, तो वो वो लोग वो लोग ज्यादा परेशान हैं इससे।
जी। बिल्कुल, अब उनके लिए वो मुद्दा वैसे रही नहीं है यहाँ पर। बिल्कुल सर, आपसे हम आगे भी इसको लेकर के चर्चा करेंगे। कुछ और ऐसी खबरें हैं जो पार्टियों से ही जुड़ी हुई हैं कि नए नोटों पर मोदी सरकार का फैसला समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी को नागवार गुजरा है और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव ने पांच सौ और हजार के नोट बंद किए जाने पर केंद्र सरकार को निशाने पर लिया। उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र की एनडीए सरकार ने चुनाव को ध्यान में रख करके ये फैसला लिया है। मुलायम सिंह ने मांग की है कि कम से कम एक हफ्ते की छूट दी जानी चाहिए। दूसरी तरफ मायावती ने भी मोदी सरकार पर जमकर निशाना साधा। मायावती ने कहा कि सरकार ने देश में आर्थिक इमरजेंसी जैसा माहौल बना दिया है और वहीं मायावती ने यह भी कहा कि सरकार के इस कदम से बड़े-बड़े पूंजीपतियों को जहां फायदा होगा तो वहीं गरीबों को बेहद नुकसान होगा। तो
प्रकार से कांग्रेस पार्टी के जमाने में एक बार पूरे देश भर में राजनीतिक इमरजेंसी लगाई गई थी तो ठीक उसी प्रकार से अब बीजेपी व श्री नरेंद्र मोदी के शासनकाल में भी अब यहाँ पूरे देश में अघोषित आर्थिक इमरजेंसी लगा दी गई है।
तो यहाँ पर हमने मायावती को सुना, मुलायम सिंह ने भी कुछ ऐसी बातें यहाँ पर कही थी और मुलायम सिंह यादव ने क्या कुछ कहा वो भी अब हम आपको सुनाते हैं।
हमारी मांग है कि जो घोषणा की गई है उसको थोड़े दिन के लिए वापस ले लिया जाए, हमेशा के लिए। आप करिए, मैं सहमत हूँ, मैंने पहले ही कह दिया सहमत हूँ, लेकिन थोड़े दिन के लिए ये वापस लीजिए और आम जनता को कुछ मौका दीजिए।
तो मायावती को भी सर आपने सुना, यहाँ पर मुलायम सिंह यादव को भी सुना, कल से चर्चा का विषय भी ये बने हुए हैं। अखिलेश यादव ने भी कुछ इसी तरह की बातें कही थी और ये कहा था सर कि ये एक कोई परमानेंट समाधान सोल्यूशन नहीं है। तो क्या वाकई ये ऐसा नहीं है? और जो मुलायम सिंह मांग कर रहे हैं कि एक हफ्ते का वक्त यहाँ पर दिया जाना चाहिए और ये पूरी पॉलिसी को यहाँ पर बदलना चाहिए, क्या ये संभव है अब के वक्त में? और सोल्यूशन पे भी हम आपसे जवाब चाहेंगे।
नहीं नहीं, अब तो संभव नहीं है। सरकार और खासतौर पर नरेंद्र मोदी सरकार का कार्य करने का जो तरीका है, जो स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग है, उसमें अब वो पीछे हटने वाली तो फिलहाल नहीं है।
जी,
और सरकार जितना आगे बढ़ चुकी है मुद्रा के मोर्चे पर, उसमें अब पीछे हटना उसके लिए जगहसाई की भी बात होगी और जो वो सो कार्ड काला धन लाने की बात की जा रही है उस, उस पर भी सवाल उठेंगे। और रही बात जहाँ तक ये मुलायम सिंह जी की बात हो चाहे मायावती जी की बात हो, ये दरअसल ये लोग सेफ पैसेज ढूंढ रहे हैं क्योंकि उनकी पूरी की पूरी चुनावी तैयारी, जान, आप जानती हैं कि उत्तर प्रदेश में अगले कुछ महीने बाद चुनाव होने हैं, तो पूरी की पूरी तैयारी अपने उस जो पारंपरिक ढंग से खासतौर पर पिछले 25-30 साल से चल रहा है सिर्फ पैसे के आधार पर लड़ा जाएगा, तो उसके हिसाब से तैयारी कर रखी थी और उस तैयारी को कहीं ना कहीं झटका लगा है।
जी, जी,
मायावती को भी लगा है, मुलायम सिंह को भी लगा है। और जाहिर है कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने लिए कुछ इंतजाम तो कर रखे होंगे क्योंकि उनकी सरकार है और जब उनके यहाँ योजना चल रही होगी तो कहीं ना कहीं अमित शाह और नरेंद्र मोदी जी के दिमाग में रही होगी कि अपना इंतजाम कैसे करना है। और इसमें निश्चित तौर पर जो सत्ताधारी पार्टी है, केंद्र में सत्ताधारी पार्टी है, वो तो कुछ फायदा उठा लेगी और ये जो राज्य के जो बड़े स्टेक होल्डर हैं, चाहे मायावती हो चाहे मुलायम सिंह हो, तो उनके चुनावी तैयारियों को झटका लगा है।
हम्म।
और वो एक हफ्ते की जो मांग उठ रही है उस मांग की एकमात्र वजह यही है कि एक सेफ पैसेज जिसको कहते हैं कि वो कहीं से निकल जाए और कहीं ना कहीं मैनेजमेंट का जो डैमेज हुआ है उस डैमेज को कंट्रोल कर लें। लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता कि अब ऐसा होने वाला है।
अब ऐसा कोई सुधार हो सकता है या ये जो उन्होंने फैसला किया है ये वापस लिया जा सकता है, क्योंकि बहुत आगे कदम जो है बढ़ चुका है। अब इसको लेकर के अगर विरोध भी करते हैं, क्योंकि कल उन्होंने कहा है कि मैं देश के लिए खड़ा हूं, आपके लिए खड़ा हूं, देश में डूबने वाला है। कई सारी उन्होंने बातें कही थी जो इमोशनली लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की थी कि मैं आपके लिए आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं। सर, हम आपसे जुड़ेंगे और यहाँ पर सीधे हम मुंबई का रुख कर लेते हैं, जहां से हमारे साथ हमारी संवाददाता स्वीटी जुड़ चुकी हैं। एटीएम के बाहर में किस तरह की तस्वीर वहां से नजर आ रही है, लोगों की कतार लंबी लंबी लगी है क्योंकि दो दिन के बाद आज एटीएम खुले हैं। Sweety, over to you.
Ma'am actually ATM आज से खुलने थे, लेकिन अभी तक जो है एटीएम बंद है। बताया जा रहा है कि अभी तक जो है पैसे इसमें जमा नहीं किए गए हैं, इसीलिए लोग आकर पूछ कर जा रहे हैं कि क्या कब एटीएम खुलेंगे, क्योंकि कल जो है पूरे दिन बैंकों के बाहर एक लंबी कतार दिखाई पड़ी, तो इसीलिए आज राहत होने वाली थी कि लोगों को एटीएम से पैसे निकालने के लिए मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि बताया जा रहा है कि ये एटीएम की जो मशीन है इसकी सेवा जो है दोपहर को यानी सुबह तक 11 बजे से खुली होगी, लेकिन अभी जो फिलहाल है 9 बजे से बैंक शुरू हो जाएंगे और लोगों को जो है पैसे बैंक से ही फिलहाल के तौर पर निकालने पड़ेंगे। अभी जो है एटीएम सेवा फिलहाल बंद है और 11 के बाद ही मुंबई के सभी एटीएम खोले जाएंगे।
जी बिल्कुल स्वीटी, आप बने रहिए हमारे साथ, आगे भी आपसे हम बातचीत करेंगे। तो फिलहाल एटीएम खुले नहीं हैं, लेकिन लोग वहां आकर करके पूछे जा रहे हैं कि एटीएम आखिरकार खुलेंगे कब से, क्योंकि बैंकों में कल बहुत ज्यादा भीड़ नजर आई थी, लेकिन अब जब एटीएम खुल रहे हैं तो एक थोड़ी सी राहत है कि हम एटीएम से झटपट पैसे निकाल सकते हैं, कोई फॉर्म हमें भरने की यहाँ पर जरूरत नहीं पड़ेगी। सर, अगर आपने जिस तरह से बात की थी कि भारत की मानसिकता है, कहीं ना कहीं से रास्ता निकाल ही लेते हैं। कल हमने देखा आयकर विभाग की तरफ से छापे बहुत जगह पड़े, एक तो इसको लेकर के हम आपसे समझना चाहेंगे कि कितनी दिक्कतें यहाँ पर और ज्यादा बढ़ गई है कि काले धन और आईएसआईएस को लेकर के भी आ, क्या हम माने कि एक उनकी कमर टूटी है इस फैसले के बाद?
देखिए, आईएसआईएस का तो कहना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि भारत का सीधे सीधे आईएस, भारत में इस तरह से आईएसआईएस का उतना जुड़ाव नहीं है, कुछ एक लोगों को छोड़ दिया जाए।
जी,
निश्चित तौर पर पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी है ये जगजाहिर हो चुका है। भारत सरकार की कई रिपोर्टें हैं कि वो नेपाल के रास्ते आतंकवाद को पैसे पहले पहुंचाती थी, अब सीधे हवाला के जरिए पहुंचाती रही है और जाली मुद्रा, वो मतलब भारत के जाली नोट और ख़ासतौर पर 500 और 1000 के ही नोट वो पहुंचाती रही है।
जी।
और आप देखेंगे कि इसका एक सीधा सा असर आपको कश्मीर में दिखेगा कि कश्मीर लगभग दो महीने से लगभग बंद पड़ा है, लेकिन वहाँ आर्थिक गतिविधियाँ लोगों की ठप नहीं पड़ी हैं, कुछ एक गरीब लोगों को छोड़ दीजिए।
जी।
तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें एक संकेत दे रही हैं कि वो आतंक का जो पैसा है हवाला के जरिए आ रहा है और ये पूरी दुनिया में अब साबित हो चुका है कि आतंक का आतंक में का इस्तेमाल के लिए पैसा कहीं भी इस्तेमाल हुआ है तो हवाला के जरिए हुआ है, चाहे नाइन इलेवन की घटना हुई हो उसमें भी हवाला के ही जरिए पैसे भेजे गए थे।
जी।
तो निश्चित तौर पर आईएसआई को जो है, पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी है, आईएसआईएस की बात मैं नहीं कर रहा, आईएसआई को जरूर कुछ झटका लगेगा, लेकिन इस बात की क्या गारंटी है ये ये यह भी एक सवाल है कि इस बात की क्या गारंटी है कि जो नई मुद्रा जारी हो रही है उसकी नकल नहीं होगी।
जी। जी बिल्कुल, यानी कि आईएसआई को यहाँ पर थोड़ा झटका लगा है, पाकिस्तान को यहाँ पर झटका लगा है, जो लगातार वो आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं और इसी तरह से नकली करेंसी जो है भेजते हैं आ, उनके साथ भारत, और यहाँ पर आकर के आर्थिक तौर पे भी कमर तोड़ने की कोशिश वो भारत की करते हैं।
तो कहीं ना कहीं
सर जुड़े रहिए, आगे भी आपसे हम बातचीत करेंगे। तो सीधे तौर पर यह फैसला बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है और इसी के साथ लगातार हमारे साथ जुड़ी हुई थी हमारी संवाददाता स्वीटी, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया खबरों पर जानकारी देने के लिए। ग्यारह बजे केंद्रीय रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने पहले परमाणु हमला नहीं करने की भारत की परमाणु नीति पर गुरुवार को सवाल खड़ा करके विवाद पैदा कर दिया है। रक्षा मंत्री ने कहा कि उनकी राय में भारत को पहले उपयोग नहीं करने की नीति से क्यों बंधे रहना चाहिए। हम यहाँ क्यों नहीं कह सकते कि हम जिम्मेदार परमाणु ताकत हैं और हम इसका गैर जिम्मेदार तरीके से इस्तेमाल नहीं करेंगे। पर्रिकर ने इस बात के संकेत दिए कि जरूरत पड़ने पर भारत पहले परमाणु हथियारों का इस्तेमाल कर सकता है। हालाँकि पर्रिकर के इस बयान के तुरंत बाद रक्षा मंत्रालय ने उनकी बात से किनारा कर लिया। मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि पर्रिकर ने जो कहा वो उनका निजी विचार है और ये मंत्रालय का आधिकारिक रुख नहीं है। पर्रिकर ने कहा कि कुछ लोग कह सकते हैं कि भारत की परमाणु नीति में बदलाव आ गया है। जिस दिन से सर्जिकल स्ट्राइक हुई है उसके बाद से पड़ोसी देश से परमाणु हमले की शिकायत मिलनी बंद हो गई है, लेकिन ऐसा पहले अक्सर होता था। और सीधे हम उमेश जी के पास चलते हैं। उमेश जी, यहाँ पर रक्षा मंत्री ने निजी बयान देकर के एक ऐसा बयान दे दिया है कि वो विवाद खड़ा कर रहा है, लेकिन क्या हम इसे ऐसा संकेत नहीं माने कि रक्षा मंत्री होने के नाते आगे इस तरह के कदम उठाए जा सकते हैं? निजी तौर पर मतलब अगर कहें रक्षा मंत्रालय ने किनारा जरूर कर लिया होगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये ऐसे संकेत है कि आगे हम ऐसा कदम कर सकते हैं सर्जिकल स्ट्राइक के बाद भी।
देखिए, इस बयान में दो चीजें हैं।
जी।
एक चीज तो ये है कि मनोहर पर्रिकर ने सीधे सीधे जो कहा है कि रक्षा जो अपनी नीति रही है उसमें बदलाव लाना चाहिए, जो हम पहले हमला नहीं करेंगे, वही मामला परमाणु हथियारों पर लागू कर होता है।
जी।
और दूसरी चीज़ ये है कि रक्षा मंत्रालय ने इसकी आ, आ, इसका खंडन किया है कि यह रक्षा मंत्रालय का आधिकारिक बयान नहीं है।
जी।
यह कैसे संभव हो सकता है कि जिस रक्षा मंत्रालय को लीड कर रहा है रक्षा मंत्री, उसके बयान को उसी का अधीनस्थ मंत्रालय उसको निजी बयान बता दे, ये संभव नहीं है।
बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं इस पेज को भी हमें समझना होगा। निश्चित तौर पर कई बार होता क्या है कि राजनीति में ऐसी चीजें जो शांत पड़े पत्थर तालाब में पत्थर डाल करके उसमें हलचल देखने की कोशिश की जाती है, कुछ कुछ उसी तरह से राजनीति में ऐसा होता है कि एक नीति चली आ रही है पिछले पचास सालों से कि भारत, जब से भारत आज़ाद हुआ है कि हम पहले हमला नहीं करेंगे। जब से परमाणु हथियार आए हैं तब से ये भी उसी नीति में शामिल हो गया कि हम पहले परमाणु हथियारों का इस्तेमाल नहीं करेंगे।
जी।
लेकिन इस नीति में हाल के दिनों में आप देखेंगे कि बदलाव आया है। जिस तरह से कि सर्जिकल स्ट्राइक हुई, कहा जा रहा है कि सर्जिकल स्ट्राइक पहले भी हुई, लेकिन उसका कभी उसको ऐलान नहीं किया गया, उसकी घोषणा नहीं की गई, उसके बारे में बताया नहीं गया।
जी। खुल करके जी।
लेकिन इस सरकार ने उस स्टीरियोटाइप थिंकिंग को, स्टीरियोटाइप व्यवस्था को बदला है, सर्जिकल स्ट्राइक की, उसके बारे में पूरी दुनिया को बताया कि हमने किया है। इसी तरह से आप देखेंगे कि ये सब चीज़ें जो हैं नीतियों में बदलाव की शुरुआत है। तो यह रक्षा मंत्री का जो बयान है, कहीं न कहीं इस जो नई नीति बनने की जो सुगबुगाहट है रक्षा मंत्रालय में कि हम पहले इस्तेमाल नहीं करेंगे लेकिन अब बदल सकते हैं उसको, उस नीति के बदलाव के जन जन भावनाओं को जी इसको ये
तो सर इस सुगबुगाहट को हम किस तरह से लें, क्योंकि कई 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 बदलाव यहाँ पर हमें नजर आए हैं, चाहे प्रधानमंत्री ने ये नोट बदलने का फैसला किया हो और इसके साथ अर्थव्यवस्था में काफी खलबली भी मची है। इसके साथ ही अगर हम इस फैसले को भी देखें, हम अंतर्राष्ट्रीय मंच पर सर हमेशा से उठाते रहे हैं कि हम हमेशा बातचीत करना चाहते हैं, बातचीत के जरिए सारी चीजों को सुलझाना चाहते हैं, लेकिन जब पहले परमाणु हथियारों के इस्तेमाल की बात आ जाती है और उसको लेकर के एक सुबहट आ जाती है, भले रक्षा मंत्रालय ने इसे किनारा कर लिया हो, तो इसे अंतर्राष्ट्रीय मंच पर किस तरह से लिया जाएगा? क्या यहाँ पर एक सकारात्मक हम रवैया देख सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भी, बाकी कंट्रीज का जो समर्थन अब तक मिला है आगे भी मिलेगा?
मैं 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 आप अब मैं वही बात पूरी करना चाहता हूँ कि कहीं ना कहीं ये जो अंतर्राष्ट्रीय समुदाय है उसमें और भारत का जो उदारवादी समुदाय है, और भारत का जो उदारवादी समुदाय है वो भी पहला हमले पहले हमला करने की नीति का समर्थक नहीं रहा है।
जी। जी।
तो कहीं ना कहीं इस समुदाय में एक पत्थर डाल करके उसके हलचल को नापने की एक कोशिश है, उसको भांपने की कोशिश है कि क्या बदलाव आएगा। और आप मान लीजिए कि अगर रक्षा मंत्री ऐसा बोल रहा है और वो आ, कोई सामान्य सा व्यक्ति नहीं है, वो भी भारतीय जनता पार्टी की राजनीति में एक अच्छी खासी हैसियत रखने वाला व्यक्ति है, संघ परिवार में एक अच्छी खासी हैसियत रखने वाली वाला व्यक्ति है, तो कहीं ना कहीं यह नीति जो चली आ रही है कि पहले हमला नहीं करेंगे, उसमें बदलाव की सुगबुगाहट है एक।
जी। बिल्कुल।
और दूसरी चीज ये है कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय क्या सोचेगा, यह सोचते सोचते भारत पिछले सड़सठ सालों से झेलता आ रहा है और खासतौर पर नब्बे के दशक से तो जिस तरह से आतंकवाद भारत झेल रहा है कि हम पहले हमला नहीं करेंगे और आतंकवाद झेलते रहा है।
आतंकवाद झेले जाए।
नब्बे के दशक के पहले भी पंजाब में आप देखेंगे कि अस्सी के दशक की शुरुआत से खालिस्तानी आतंकवाद शुरू हुआ था और उसको खत्म करने में बाद में नरसिंह राव की सरकार भले कामयाब हुई, लेकिन उसमें भी आक्रामक रणनीति अख्तियार करनी पड़ी थी, उसको अपनानी पड़ी थी।
जी।
तो
यानी कि एक ऐसी रणनीति हमें तैयार करनी होगी जिसमें हमारा जो एक सख्त रुख है वो नजर आए, ताकि आतंकवाद, पाकिस्तान जो लगातार सीज फायर का उल्लंघन कर रहा है, उन्हें एक संदेश जाए कि अब भारत इन चीजों को बर्दाश्त बिल्कुल नहीं करेगा। सर जुड़े रहिए, आगे भी आपसे हम इन चीजों को लेकर के बातचीत करेंगे। नरेंद्र मोदी दो दिन के जापान दौरे पर हैं और आज पीएम मोदी एनुअल समिट के दौरान अपने काउंटर पार्ट शिंजो आबे से मुलाकात करेंगे।
इस दौरान 12 करार होने हैं और सिविल न्यूक्लियर डील होने की भी यहाँ पर उम्मीद जताई जा रही है। इसका मकसद दोनों देशों के बीच रिश्तों को और बेहतर बनाना है और दोनों नेताओं के बीच security, trade, investment, skill development, infrastructure development समेत कई दूसरे मुद्दे भी हैं जो चर्चा का विषय रहेंगे। मोदी अपनी यात्रा के दौरान कोब शहर में जापान के बिजनेस लीडर्स को भी संबोधित करेंगे। जापान रवाना होने से पहले मोदी ने कहा कि जब वे 11 नवंबर को आबे से टोक्यो में मुलाकात करेंगे तब दोनों देशों के बीच साझा सहयोग के हर पहलू पर विचार किया जाएगा। दोनों देशों के बीच एटमी डील पर बातचीत कई सालों से चल रही थी, लेकिन 2011 में टोक्यो के फुकुशिमा न्यूक्लियर पावर प्लांट में हुए हादसे के बाद ये टल गई और मोदी ने आज जापान के एम्परर अकीहितो से भी मुलाकात की है। टोक्यो से कोबे तक मोदी शिंजो आबे के साथ बुलेट ट्रेन में जाएंगे और इसी टेक्नोलॉजी से Mumbai Ahmedabad high speed railway को तैयार किया जाना है। वे कोबे में कावासाकी हैवी इंडस्ट्रीज भी जाएंगे और हाई स्पीड ट्रेन यहीं पर बनाई जाती है। मोदी के इस दौरे में एम्फीबियन प्लेन यूएस दो आई की डील भी हो सकती है और भारत जापान से दस हजार करोड़ के 12 एम्फीबियन प्लेन यानी कि यूएस टू आई खरीद सकता है। ये ऐसे प्लेन हैं जो हवा के साथ साथ पानी पर भी चल सकते हैं और दोनों देशों के बीच ये डील चीन के बढ़ते असर को रोकने के लिए है। उमेश जी, यहाँ पर हमने सारी चीजें बताई हैं कि किन किन चीजों पे बातचीत हो चुक हो सकती है। आगे जब किसी डील को लेकर के अभी तक सिर्फ बातचीत चल रही थी, उस पर हो सकता है इस बार समझौता बन जाए, इस बार हस्ताक्षर भी हो सकते हैं। चीन की नजर है पूरे इस चीजों को लेकर के कि आखिरकार क्या समझौता है, क्योंकि अगर कहें तो जापान और चीन के बीच में भी मतभेद है कई मुद्दों को लेकर के, और भारत और चीन के बीच मतभेद तो है ही यहाँ पर सीधे तौर पर। तो क्या ये माने कि भारत और जापान के बीच में जो भी समझौते होते हैं चीन के लिए खतरनाक होंगे, खास तौर से न्यूक्लियर पावर को लेकर के जो होने वाले हैं?
देखिए, मोदी की ये जो दूसरी जापान यात्रा है प्रधानमंत्री बनने के बाद, इसका सीधा सीधा एकमात्र मकसद है, एकमात्र बारह समझौते तो हैं, वो कोई भी प्रधानमंत्री या कोई भी राष्ट्र प्रमुख, शासन प्रमुख किसी देश में जाता है तो बहुत सारे समझौते होते हैं, लेकिन इसका जो सबसे बड़ा मकसद है वो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप का जो समझौता है उसमें भारत को शामिल करना, जिसके राह में हमेशा से चीन रोड़े अटकाता रहता है और चीन इस बार भी रोड़े अटकाने की कोशिश करेगा।
जी। जी।
तो कहीं ना कहीं इस रोड़े को दूर करने की कोशिश प्रधानमंत्री की इस यात्रा में होगी और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि जापान के साथ भारत का परमाणु समझौता हो सकता है और ये बहुत ज़रूरी भी है, खासतौर पर जिस तरह से भारत ने परमाणु ऊर्जा की तरफ कदम बढ़ाया है तो उसमें एशिया की एक बड़ी शक्ति के साथ जापान में भी बहुत सारी बिजली परमाणु के ज़रिए बनाई जाती है, परमाणु ऊर्जा के ज़रिए तैयार की जाती है, तो इसके लिए ज़रूरी है। और दूसरी चीज़ ये है कि चीन इस बात से भी नाराज़ है, क्योंकि आपको याद होगा कि जो बुलेट ट्रेन परियोजना है दिल्ली से अहमदाबाद तक की, उसका जो उसकी दौड़ में, उसका ठेका हासिल करने की दौड़ में चीन की भी कंपनियां शामिल थी, जो बाद में पिछड़ गई और जापान को मिला है।
जी।
तो कहीं ना कहीं ये चीड़ तो उसको है। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर जापान और भारत दोनों एक दूसरे के नज़दीक और ज़्यादा आएंगे तो भारत जो चीन की सीमा पर स्थित है एक, एकदम से और तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था है, एशिया की उभरती हुई अर्थव्यवस्था है, जापान पहले से भी बड़ी अर्थव्यवस्था है, इन दोनों अर्थव्यवस्थाओं का साथ आना, न्यूक्लियर ग्रुप में शामिल होना, परमाणु समझौते करना, निश्चित तौर पर चीन को आप कहेंगे कि एक तरह से एक आ, आ, हजम नहीं होगी।
जी। हम्म। जी। ये बात बिल्कुल भी हजम नहीं हो रही है कि किस तरह से लगातार भारत के प्रधानमंत्री विदेशी दौरों पे जाते हैं और वहां पर अपनी जो स्थिति है उसे बहुत अच्छा करके आते हैं। लोग तारीफ भी करते हैं कि अर्थव्यवस्था को सुधारने की कोशिश, कई तरह के समझौते किए जा रहे हैं। उमेश जी, आप स्टूडियो में आए और आपने तमाम जानकारियां हमने दी है और खासतौर से हमारे दर्शकों को समझाया इन सारी चीजों को किस तरह से लेकर के चला जा सकता है। भारत का जो जापान, पीएम मोदी का जो जापान दौरा है, इसे हम किस तरह से लेकर के चले। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए और पूरी जानकारी देने के लिए। अब हम बात एसवाईएल की करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने सतलुज यमुना लिंक नहर पर निर्माण कार्य को जारी रखने का फैसला किया है। कोर्ट के इस फैसले से पंजाब सरकार को करारा झटका लगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के तुरंत बाद इस मामले को लेकर के पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल ने कैबिनेट की आपात बैठक बुलाई और बैठक में फैसला लिया गया कि पंजाब की एक भी बूंद पंजाब से बाहर जाने नहीं देगा। प्रकाश सिंह बादल की अगुवाई में हुई इस आपात बैठक में फैसला लिया गया है कि इस मामले को लेकर के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी से अपील की जाएगी कि वो भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को न माने और इस मसले को लेकर के पंजाब विधानसभा का विशेष सत्र 16 November को बुलाया गया है। वहीं इस मामले को लेकर के पंजाब में राजनीति भी तेज हो गई है। फैसले के विरोध में कांग्रेस सांसद अमरिंदर सिंह ने इस्तीफा दे दिया है। पंजाब के सभी कांग्रेस विधायकों ने भी कैप्टन अमरिंदर सिंह को अपने इस्तीफे भेज दिए हैं। अमरिंदर सिंह के इस्तीफे पर मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल ने कहा कि राजनीतिक ड्रामा है और सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए कहा कि पंजाब अन्य राज्यों के साथ हुए समझौते से एक तरफा निर्णय करके बाहर नहीं जा सकता। कोर्ट ने सतलुज यमुना लिंक नहर संपर्क नहर मामले में राष्ट्रपति द्वारा भेजे गए सवालों का नकारात्मक जवाब देते हुए कहा कि इस तरह अन्य राज्यों के साथ जल बंटवारे का समझौता रद्द करने का पंजाब का कानून अवैध है। फैसले पर हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि फैसला देरी से आया लेकिन हक में आया है, मैं इसका स्वागत करता हूं।
I am very disappointed, I am very unhappy, I am very sad for Punjab that this decision has taken this place. You mustn't forget that this was the issue that brought about trouble in Punjab 30 years ago. And we don't want that scenario to take place. That's one. We want the law and order to be maintained. That's the first thing. Second issue is that we would like uh, to protect the rights of our farmers, and because the whole of southern Punjab will go dry.
बात नहीं। वो उनका इस्तीफा ड्रामा है। दो महीने में तो इलेक्शन है, क्या अगला इलेक्शन भी नहीं लड़ेंगे वो? ये तो ड्रामा है। उसका क्या जाता है दो महीने बाद का एमएलए रही ना डेढ़ महीने के बाद कोई।
सर आप अपनी सरकार भंग नहीं करेंगे।
नहीं नहीं नहीं, मैं कुछ नहीं कहूंगा। कैबिनेट मीटिंग है, everything will be decided either in the core committee or in the cabinet. मैं।
पंजाब जो एक हरित क्रांति का गढ़ रहा है, जो एक कृषि पे आधारित प्रदेश है, उसके पास इतना पानी है ही नहीं कि किसी और को दे दे। तो कोई उच्चतम न्यायालय के फैसले की अवमानना नहीं करना चाहता। उच्चतम न्यायालय के लिए बहुत सत्कार हर भारतवासी के मन में है, पर जो एक वास्तविकता है उस वास्तविकता को भी दरकिनार नहीं किया जा सकता।
तो एसवाईएल को लेकर के पंजाब हरियाणा के बीच विवाद अरसे से बना हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद, फैसले के बावजूद यहाँ पर मानने को कोई तैयार नहीं है। देखना होगा कि अगला कदम प्रकाश सिंह बादल की तरफ से क्या कुछ खास रहता है। आज मीटिंग भी होने वाली है। समाजवादी पार्टी अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव आज यूपी में अकेले ही चुनाव लड़ने का वो ऐलान कर चुके हैं और गुरुवार को लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मुलायम सिंह यादव ने साफ कहा कि यूपी चुनाव में समाजवादी पार्टी किसी के साथ गठबंधन नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि सपा प्रदेश में अकेले चुनाव में जाएगी। अगर कोई दल पार्टी में विलय करना चाहता है तो उन्हें कोई गुरेज नहीं है। पिछले दिनों कांग्रेस के रणनीतिकार प्रशांत किशोर से मुलायम और अखिलेश की मुलाकात से महागठबंधन बनने की अटकलें लगाई जा रही थी। हालाँकि प्रशांत किशोर से मुलाकात के बाद अखिलेश यादव गठबंधन को लेकर के काफी आशान्वित दिख रहे थे और उन्होंने ये भी कहा था कि यदि गठबंधन हो जाता है तो सपा को यूपी में 300 सीटें मिलेंगी। बुधवार को दिल्ली में आरएलडी अध्यक्ष अजीत सिंह की मौजूदगी में मुलायम सिंह ने जेडीयू नेता शरद यादव से भी मुलाकात की थी, लेकिन अचानक क्या हुआ कि मुलायम ने कह दिया कि वो किसी से गठबंधन नहीं करेंगे। वहीं ऐसा तो नहीं कि सीटों के बंटवारे पर तमाम दलों पर दबाव बनाने के लिए मुलायम ने ऐसा बयान दिया है।
समाजवादी पार्टी कोई गठबंधन नहीं करेगी। अभी राष्ट्रीय सम्मेलन पिछला हुआ है, उसमें स्पष्ट प्रस्ताव है। राष्ट्रीय सम्मेलन का प्रस्ताव लागू है। समाजवादी पार्टी का कोई गठबंधन नहीं होगा। कोई मर्जर करना चाहेगा तो मर्जर करेंगे, और कुछ लोगों ने मर्जर कर भी लिया।
और इसी पर ज्यादा बातचीत के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता लाइव जुड़ चुके हैं खुर्रम निजामी। खुर्रम, आपसे हम समझना चाहेंगे, ये जो पूरा बयान दिया गया है मुलायम सिंह यादव की तरफ से, वैसे राजनीतिक वो देना नहीं चाह रहे थे कुछ भी गठबंधन को लेकर के, लेकिन बातों ही बातों में उन्होंने इस तरह का बयान दे दिया, क्या बाकी पार्टियों पर एक प्रेशर देने की कोशिश की सीटों के बंटवारे को लेकर के आप ज्यादा हमसे आ, ये नहीं कह सकते कि आप हमें उतनी ही सीटें दीजिए और हम इतनी ही सीटों पर लड़ेंगे, या फिर इसे बिहार की तरह हम देखें कि बिहार में भी महागठबंधन होने वाला था जिसमें सपा भी शामिल होने वाली थी, लेकिन सीटों के बंटवारे को लेकर के वो पीछे हट गई।
देखिए किरण, अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश की राजनीति की बात करें और उसमें मुलायम सिंह यादव की बात करें तो मुलायम सिंह यादव हमेशा से नॉन कांग्रेस पॉलिटिक्स करते हुए आए हैं और कभी कांग्रेस साथ खड़े होना पसंद वो नहीं करते हैं, जहरी तौर पे कम से कम।
जी।
लेकिन स्थिति ये है कि जिस तरीके से हालात बन चुके हैं और कांग्रेस एक सपोर्ट तलाश रही है, तो समाजवादी पार्टी भी उसमें से एक ऑप्शन दिख रही है कांग्रेस पार्टी को। और यही वजह है कि प्रशांत किशोर लगातार कभी अखिलेश तो कभी मुलायम सिंह यादव के साथ बैठक कर रहे हैं, लेकिन जो सीटों का बंटवारा है उसको लेकर बात नहीं बन पा रही है, तो प्रेशर टैक्टिस है। ये बात कहकर गठबंधन नहीं करेंगे, हम अकेले चुनाव में जाएँगे, जिनको आना वो साथ में आए, यानी कि मर्जर करे। वो अब गठबंधन नहीं, वो चाहते हैं विलय कर ली समाजवादी पार्टी में और उसके बाद बात करिए, यानी कि अगर आप जब जिस सीट पर आप लड़ेंगे वो समाजवादी पार्टी की सीट होगी। लेकिन दिक्कत इस बात की है कि उत्तर प्रदेश में जो सियासी समीकरण बन रहे हैं उसमें जो सबसे अहम है वो है मुस्लिम वोट बैंक, वो किधर जाएगा, ये दिक्कत फंस रही है। समाजवादी पार्टी हो या बहुजन समाज पार्टी हो या फिर कांग्रेस हो, सबके समझ से बाहर है कि आखिर माइनॉरिटी वोट बैंक किधर जा रहा है, खासतौर से मुस्लिम वोट बैंक। लेकिन एक बात बनती चली आ रही है कि अगर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी एक साथ आते हैं तो एक बड़ा विकल्प हो जाएगा।
जी।
अगर आप समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की बात कर लीजिए तो एक बड़ा विकल्प इसलिए भी हो सकता है क्योंकि कांग्रेस जो है 19 की बात करना चाह रही है और समाजवादी पार्टी फिलहाल 17 की बात कर रहा है। लेकिन जो दिक्कत मुलायम के आगे आ रही है वो ये आ रही है कि जितनी सीटें प्रशांत किशोर चाह रहे हैं या फिर कांग्रेस चाह रही है वो उतनी सीटें दे नहीं पा रहे हैं। और यही वजह है कि प्रेशर टैक्टिक्स के तहत मुलायम सिंह यादव ने साफ तौर पर कह दिया कि गठबंधन हम नहीं करेंगे, हम अकेले चुनाव में जाएंगे। अब इसका असर क्या पड़ता है, जो अगली अगर मीटिंग होती प्रशांत किशोर से और ये अखिलेश के साथ या फिर मुलायम सिंह यादव के साथ, तो वो किस प्रारूप में होगी, किस तरीके से होगी, किस माहौल में होगी।
जी।
दूसरी बात, अखिलेश ने कहा था कि अगर गठबंधन हो जाता है तो तीन सौ दस सीटें पाएंगे, यानी कि अखिलेश को भी झटका है। लेकिन साथ में ये भी देखने वाली बात है कि जो महागठबंधन की बात लगातार हो रही थी, चाहे आरएलडी हो चाहे जेडीयू हो, उसके जो मुख्य सूत्रधार थे वो थे शिवपाल सिंह यादव और साथ में उनके खड़े थे मुलायम सिंह यादव। लेकिन जब मुलायम सिंह यादव ने ये कहा और शिवपाल सिंह यादव उनके साथ बैठे थे, तो शिवपाल सिंह यादव को थोड़ा खटका जरूर होगा, लेकिन क्योंकि सबसे ऊपर है मुलायम सिंह यादव और मुलायम सिंह यादव जब कोई बात करते हैं सियासी
जी। खुर्रम, खुर्रम, क्या यहाँ पर इस एंगल से भी इसे देखा जा सकता है कि जो अगर गठबंधन होता है और इतनी सीटें दी जाती हैं तो कई सपा के ऐसे भी नेता हैं जो छिटक करके दूसरी पार्टियों में जा सकते हैं और उन्हें अभी रोकने के लिए और ऐन वक्त पे जब फैसला लिया जाएगा गठबंधन का, तो क्या एक ये भी एंगल यहाँ पर लिया जा सकता है?
देखिए, बिल्कुल लिया जा सकता है, क्योंकि अगर इस टाइम इस वक्त में अगर कोई समाजवादी पार्टी छोड़ के जाता हो, कहीं वो बड़ा नाम हुआ तो समाजवादी पार्टी के लिए बड़ी दिक्कत का सबब होगा। जैसे कि रीता बहुगुणा जोशी जब कांग्रेस छोड़ के भारतीय जनता पार्टी में गए, भले ही कांग्रेस के जो नेता हों वो ये कहते आए हों कि कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सबको मालूम था कि रीता बहुगुणा जोशी कम से कम उत्तर प्रदेश में कांग्रेस का एक बड़ा फेस बन चुकी थी।
जी।
दो बार प्रदेश अध्यक्ष थी, सांसदी का चुनाव बड़ी मजबूती से लड़ा था, भले ही वो हार गई थी और मौजूदा विधायक भी थी। लेकिन जो दिक्कत की बात मुलायम के साथ ये है कि उनको मालूम है अगर सत्रह में कुछ गड़बड़ हुआ तो उन्नीस में बहुत बड़ी गड़बड़ हो सकती है। लेकिन साथ उनको ये भी देखना है कि उनका कुनबा बिखरे ना हो। जिस तरीके से तकरार चल रही है जो फिलहाल थमी हुई है समाजवादी पार्टी में।
बिल्कुल, कुनबा यहाँ पर बचाने की भी कोशिश खुर्रम की जा रही है। आप जुड़े रहिए हमारे साथ, आगे भी खबरों पर आपसे हम बातचीत करेंगे। और यहाँ पर बीजेपी की तरफ से भी मिशन यूपी जो है वो लगातार जारी है। आज बीजेपी की परिवर्तन रथ यात्रा वाराणसी में पहुँच रही है। इस मौके पर वाराणसी में एक जनसभा का आयोजन किया गया, जिसे बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष केशव प्रसाद मौर्य और केंद्रीय मंत्री महेंद्र नाथ पांडे संबोधित करेंगे। जाहिर है कि इस वक्त बीजेपी चुनाव की तैयारी में जोर शोर से जुट गई है। बीजेपी के चार परिवर्तन रथ अलग अलग इलाकों में घूम रहे हैं। रोजाना केंद्र और प्रदेश के तमाम बड़े बीजेपी नेता इन यात्राओं में शामिल हो रहे हैं। लोगों को बीच केंद्र की योजनाओं का प्रचार करने के साथ ही प्रदेश के सपा सरकार पर भी हमला बोल रहे हैं। और खुर्रम का हम रुख कर लेते हैं इसी पर और बातचीत के लिए। खुर्रम, परिवर्तन रथ यात्रा के जरिए परिवर्तन लाने की कोशिश की जा रही है और आज वाराणसी में ये जो परिवर्तन रथ यात्रा है वो पहुंचेगी। क्या माने कि जिस बात को लेकर के, जिस मंशा के साथ यहाँ पर ये परिवर्तन यात्रा हो रही है, वो मंशा पूरी हो रही है, लोगों का समर्थन मिल रहा है?
देखिए, ये कैंपेन ट्रेल होता है जो किसी पार्टी का होता है, वो ये होता है कि माहौल बनाया जाए उस पार्टी के लिए पूरे प्रदेश में या जहाँ जहाँ इलेक्शन हो रहा है। अगर हम अखिलेश की, अगर समाजवादी पार्टी की बात करें तो वो सबसे पीछे नजर आ रही है, लेकिन हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो परिवर्तन जो उनकी यात्रा चल रही है उसके जरिए वो बताना चाहते हैं कि उनसे बेहतर ऑप्शन फिलहाल 2017 के लिए कोई भी नहीं है। वो ये बताना चाहते हैं कि खामी क्या क्या है मौजूदा सरकार में, और अगर जो ऑप्शन है यानी कि बहुजन समाज पार्टी जिसको देखा जा सकता है उसमें क्या क्या खामी है और भारतीय जनता पार्टी को क्यों चुना जाए। और आज बनारस में है, बनारस की बड़ी अहमियत है भारतीय जनता पार्टी के लिए, क्योंकि ये पीएम मोदी की कॉन्स्टिट्यूंसी है और एक रोल मॉडल है कॉन्स्टिट्यूंसी का, जिसको बार बार प्रोजेक्ट करती है।
जी
कभी कोटा की बात करती है, कभी कुछ बात करती है भारतीय जनता पार्टी। लेकिन हकीकत ये है कि बनारस में भी वही बात कही जाएगी जो इससे पहले कही जाती है, लेकिन माहौल देखा जा रहा है, नस तलाशा जा रहा है, साथ में रिपोर्ट भी बनाया जा रहा है कि आखिर माहौल क्या है, किस कॉन्स्टिट्यूंसी में ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिसको आगे लेकर बढ़ा जा सकता है, क्योंकि अभी आचार संहिता नहीं लगी है। आचार संहिता लगने से पहले बड़े ऐलान कुछ उत्तर प्रदेश के लिए भी हो सकता है केंद्र सरकार द्वारा।
बिल्कुल, मुद्दे को पकड़ करके नफ्स यहाँ पर टटोलने की बहुत ज्यादा जरूरत है खुर्रम, क्योंकि लोकसभा चुनाव के वक्त में देश का मुद्दा कुछ अलग हो जाता है और यहाँ पर प्रदेश के अगर मुद्दे की अगर हम बात करें तो वो बहुत अलग हो जाते हैं। देखना होगा कि इस परिवर्तन रथ यात्रा के जरिए बीजेपी कितना परिवर्तन लाने की कोशिश जनता के दिल में करना चाहती है। आप बने, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। और इसके साथ अब हम उत्तराखंड का रुख कर लेते हैं, जहाँ पर बीजेपी कल यानी कि शनिवार से सत्ता परिवर्तन यात्रा शुरू करने जा रही है। परिवर्तन यात्रा की सभी तैयारी पूरी हो गई है। इस यात्रा के लिए खास रथ तैयार किए गए हैं और ये रथ देहरादून पहुँच गए हैं। यात्रा को लेकर के आज बीजेपी दून वेल स्कूल के मैदान में भूमि पूजन करेगी। परिवर्तन यात्रा की शुरुआत के मौके पर बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह भी मौजूद रहेंगे और रैली को संबोधित करेंगे। और बात करते हैं देहरादून में मौजूद हमारे संवाददाता मनीष डंगवाल से। मनीष, वहाँ से आज परिवर्तन यात्रा निकलने वाली है। उत्तराखंड में भी अपने चुनावी चुनाव को लेकर के कमर कसी जा चुकी है बीजेपी की तरफ़ से। भूमि पूजन भी होने वाला है। क्या कुछ पूरी जानकारी है?
परिवर्तन यात्रा की उत्तराखंड में शुरुआत हो रही है और कल बीजेपी जो बीजेपी प्रदेश कार्यालय से यहाँ पर जो दो रथ हैं उनको यहाँ पर रवाना करेगी और शहीद स्मारक तक ये रथ पहुंचेंगे। और परसों जैसा कि तेरह नवंबर को बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो अमित शाह हैं वो दोनों रथों को गढ़वाल मंडल और कुमाऊं मंडल के लिए दोनों रथों को यहाँ पर रवाना करेंगे। तो कुल मिलाकर जो तैयारियाँ सत्ता परिवर्तन यात्रा को लेकर हैं वो बीजेपी ने यहाँ पर पूरी कर ली है। और सबसे खास बात यह है कि आज बीजेपी रैली स्थल का यहाँ पर भूमि पूजन करने जा रही है, जहाँ पर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह रैली को संबोधित करेंगे। उस रैली स्थल की बीजेपी यहाँ पर भूमि पूजन करने जा रही है। और दूनवेल जो स्कूल है जिसके ये ग्राउंड में ये जो एक जनसभा को यहाँ पर जो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह हैं वो यहाँ पर जनसभा को संबोधित करेंगे। तो वहाँ पर बीजेपी ने आज भूमि पूजन का कार्यक्रम यहाँ पर रखा है। और ठीक साढ़े नौ बजे जो बीजेपी के जो राष्ट्र बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष अजय भट्ट हैं उनके नेतृत्व में यहाँ पर भूमि पूजन किया जाना है और बीजेपी के तमाम बड़े नेता इस भूमि पूजन में यहाँ पर मौजूद रहेंगे। और जो रैली स्थल है वहाँ पर जो पूजन किया जाएगा, कहीं ना कहीं जो बीजेपी ये संदेश देने की कोशिश कर रही है कि जो सत्ता परिवर्तन यात्रा की जो यहाँ पर रूपरेखा भाजपा ने।
जी। बिल्कुल मनीष, आप जुड़े रहिए हमारे साथ और भी खबरों पर आपसे हम बातचीत करेंगे। तो भूमि पूजन आज होने वाला है, परिवर्तन रथ यात्रा की आज से शुरुआत। बीजेपी की सत्ता परिवर्तन यात्रा के जवाब में कांग्रेस ने देहरादून में 12 नवंबर को लोकतंत्र बचाओ विकास बचाओ रैली के आयोजन करने की बात कही थी, लेकिन अब इसे टाल दिया गया है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष किशोर उपाध्याय का कहना है कि बीजेपी के कार्यक्रम को फ्लॉप नहीं करना चाहते, इसलिए रैली को स्थगित कर दिया गया। वहीं मुख्यमंत्री हरीश रावत का कहना है कि कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष के साथ उन्होंने मिलकर के ये तय किया है कि बीजेपी के किसी भी केंद्रीय मंत्री या नेता के कार्यक्रम के दौरान वो उस मंडल में कार्यक्रम नहीं करेंगे और इसलिए 12 नवंबर के कार्यक्रम को टाल दिया गया। और सीधे हम रुख कर लेते हैं मनीष डंगवाल का, जो हमारे साथ देहरादून से जुड़े हुए हैं, जानकारी दे रहे हैं। मनीष, कांग्रेस की तरफ से ये जो फैसला लिया गया, इस फैसले को किस नजर से देखा जाए? किशोर उपाध्याय ने कहा कि हम रैली को फ्लॉप बीजेपी का नहीं करना चाहते हैं और यही वजह है कि हमने इसे टाल दिया है।
जैसा कि बीजेपी की जो सत्ता परिवर्तन यात्रा है वो कल से शुरू हो रही है और 12 नवंबर को कांग्रेस ने भी कार्यक्रम देहरादून में रखा था और कार्यक्रम का नाम दिया गया था लोकतंत्र बचाओ विकास बचाओ कार्यक्रम जो यहाँ पर नाम दिया गया था कांग्रेस के द्वारा। एक रैली यहाँ पर कांग्रेस के द्वारा कल की जानी थी, लेकिन रैली से पहले ही कांग्रेस ने साफ कर दिया है कि अब इस रैली को कांग्रेस यहाँ पर करने नहीं जा रही और खुद जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष किशोर उपाध्याय हैं वो भी इस बात की जानकारी दे रहे हैं कि रैली को फिलहाल यहां पर स्थगित कर लिया गया है और खुद मुख्यमंत्री हरीश रावत भी जो कल शाम पत्रकारों को संबोधित कर रहे थे, साफ तौर से कह रहे थे कि अब जो यहां पर रैली को जो 12 नवंबर को होना था वो स्थगित कर ली गई है और जो कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष के साथ बैठकर उन्होंने जो विचार विमर्श किया है वो ये हुआ है कि बीजेपी के जो कोई भी केंद्रीय मंत्री या नेता उत्तराखंड में जो रैली करेगा उसके एक दो दिन के आगे या पीछे यहां पर कांग्रेस किसी तरीके का कार्यक्रम नहीं करेगी और जो अगर कार्यक्रम आगे अगर करेगी भी चुनाव के टाइम पे तो मंडल स्तर पर कार्यक्रम नहीं करेगी। और जैसा कि 12 तारीख को बीजेपी ने यहां पर सत्ता परिवर्तन यात्रा निकालने की तिथि जो तय की थी, उसके बाद यहां पर कांग्रेस ने जो लोकतंत्र बचाओ विकास बचाओ रैली का एक आयोजन करने के लिए तिथि घोषित की थी, लेकिन अब यहां पर कांग्रेस ने फिर से यहां पर बैकफुट पर आ गई है और जो यहां पर रैली करने जा रही थी उसे स्थगित कर दिया है।
जी। बिल्कुल, यहाँ पर बैकफुट पे यहाँ पर मनीष जो कांग्रेस है वो नजर आ रही है कि जब रैली होगी बीजेपी की तो उस वक्त में कोई भी कार्यक्रम जो है उस दिन खास तौर से कांग्रेस का नहीं होगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए। और इसी के साथ कुछ और अहम खबरों पर जल्दी से हम नजर डाल लेते हैं। नरेंद्र मोदी दो दिन के जापान दौरे पर हैं। आज वे एनुअल समिट के दौरान अपने काउंटर पार्ट शिंजो आबे से मुलाकात करेंगे। इस दौरान बारह करार होने हैं और सिविल न्यूक्लियर डील होने की भी यहां पर उम्मीद जताई जा रही है। दोनों नेताओं के बीच security, trade, investment, skill development, infrastructure development समेत कई दूसरे मुद्दे पर चर्चा होगी। गृह मंत्री राजनाथ सिंह आज से लखनऊ दौरे पर हैं। राजनाथ अपने दो दिवसीय कार्यक्रम के दौरान कई कार्यक्रमों में शिरकत करेंगे। इसके साथ ही वो डॉक्टर अरुण अरुणेंद्र चंद्र त्रिपाठी की कृति का लोकार्पण करेंगे। पिछले दिनों टीसीएस के चेयरमैन से हटाए गए साइरस मिस्त्री के बाद अब टाटा सन्स ने अपने नए चेयरमैन का चुनाव कर लिया है। कंपनी के अनुसार उसने अपने software branch Tata consultancy service यानी कि टीसीएस के लिए नए अंतरिम चेयरमैन के तौर पर इशात हुसैन को चुना है। अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने आज व्हाइट हाउस में अपने उत्तराधिकारी डोनाल्ड ट्रंप से पहली बार मुलाकात की है और उन्हें अपना सहयोग देने का संकल्प जताया है। दोनों नेताओं ने अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव के बाद पावर ट्रांसफर की तरफ एक कदम बढ़ाने और घरेलू और विदेश नीति मुद्दों पर चर्चा की।
इस्लामिक स्टेट और अलकायदा जिहादियों ने अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप की जीत को अमेरिका के लिए काले दिन की शुरुआत बताया, तो वहीं कुछ आतंकवादियों ने अरबपति उद्योगपति के हाथों अमेरिका का अंत होने की भविष्यवाणी तक कर दी। और इसी के साथ WakeUpZindagi में इतना ही। रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद भी एपीएन पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।